महाराज जी आपने वो भोजन की बात करी, तो कई लोग हैं जैसे कि नॉनवेज खाते हैं पर वो भक्ति भी करते हैं, तो क्या ये पापी इनको भक्ति लगेगी नहीं?
हम्म। बिल्कुल, क्योंकि आप अन्न और आ, किसी न किसी भक्ति का स्वभाव क्या है? ईश्वर सर्वभूतानाम हृदय से अर्जुन तिष्ठति, सबके अंदर ठाकुर जी विराज रहे हैं। आप किसी के साथ कुछ दंड देते हो आदि करते हो, वहां पर भी लोग मेरे से ये पूछ लेते महाराज जी आप कहते हो सब में भगवान है तो फिर तो किसी को दंड भी मत दो। नहीं, वो बात अलग आ जाती है, पर जब आप भोजन कर रहे हो तो उस जीव का क्या दोष था, क्यों मारा गया? उसका कोई अपराध तो नहीं था। आपने केवल अपनी क्षुधा निवृत्ति के लिए उसको मार दिया और उसको पा लिया। मैंने कह मैं कहता हूं कथाओं में कि भोजन करने का जो स्वाद होता है ना, वो केवल छह मिनट तक ही रहता है। कितना भी स्वादिष्ट भोजन हो, छह मिनट के बाद वो स्वादिष्ट नहीं लगता। छह मिनट के लिए एक परिवार के व्यक्ति को खत्म कर देते हैं हम, वो खा जाते हैं, और फिर हम ये सोचते हैं कि हम धर्मावली हैं। हम कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में उसका जो भजन है, उसका जो, ऐसे तो रावण भी बहुत बड़ा साधक था शंकर जी का, लेकिन अब लोग कहें कि महाराज वो भले ही गलत काम करता है लेकिन भजन भी तो करता था, काय बात का भजन काम किया फिर उसका, हा? तो इसीलिए अन्न की शुद्धि होना बहुत आवश्यक है। अगर आप उससे शुद्ध नहीं हो और आप कहते हो कि हम बहुत भजन करते हैं, हम भगवान का स्मरण करते हैं, कल्याणकारी नहीं बन पाएगा।
पर महाराज जी कई लोग कहेंगे जैसे बाहर कई भारतीय विदेश जाके रहते हैं कि यहाँ तो सब्जी होती नहीं है, यहाँ तो हमें मजबूरी है मेरी खाना, फिर इसमें क्या है?
अरे वाह, नहीं, बिल्कुल गलत बात है। क्यों? क्योंकि भाई हम भी जाते हैं विदेश में, हम भी वहाँ जा कर के रहते हैं, ऐसा तो कोई स्थान ही नहीं हो सकता जहाँ पर कुछ भी ऐसा पाने को ना मिले।
हम्म। हम्म।
सीधी बात है, भजन है दवाई, और ये अपने आप को शुद्ध पवित्र भोजन, ये सब है परहेज। आदमी दवाई तो लेवे लेकिन परहेज ना करे तो बीमारी ठीक होगी? नहीं होगी ना। परहेज तो उसको करना पड़ेगा, एक प्रकार से उसको इन सब चीज़ों का त्याग करना पड़ेगा, और ये त्याग करेगा तभी उपलब्धि को प्राप्त कर पाएगा।
महाराज जी आजकल यूथ में क्या हो गया है, अ, जो आपने पर स्त्री वाली बात करी, तो पर स्त्री या पर पुरुष दोनों को एक साथ लेते हैं कि हमें तो शादी करनी है तो हम उससे पहले बहुत सारे लोगों के साथ कंपैटिबिलिटी चेक करेंगे। अभी एक बड़ा करण जौहर के शो में रणवीर और दीपिका का आपने सुना?
नहीं, मेरे
तो दीपिका पादुकोण कहती है रणवीर सिंह के लिए कि मैं आपके साथ थी बट मैं और औरों को भी देख रही थी, पर मैं आपके साथ थी। तो इसको लेके काफ़ी कंट्रोवर्सी हुई, कुछ लोग उनके फेवर में आए, कुछ लोगों ने कहा कि नहीं ये गलत बात है, ठीक है। तो ये जो कल्चर डेवलप हो रहा है इसके बारे में क्या कहेंगे आप?
कल्चर मेरे तो ज़्यादा संज्ञान में है नहीं, पर जो आप बता रहे हैं मुझे सोच के घबराहट सी हो रही है।
हम्म। हम्म।
लोग करने से पहले क्यों संकोच नहीं होता उनको कि इस प्रकार आजकल यूथ में ये ये होना भी एक प्रकार से लैक ऑफ We can say devotion, ये आध्यात्मिक ना होने की वजह से भी ऐसा होता है और इसका दूषित दुष्परिणाम होगा ही होगा।
हम्म।
क्या है? प्रेम गली अति सांकरी तामे दो ना समाए। हमारे शास्त्रों में पूर्वाचार्यों ने कहा है प्रेम गली बहुत छोटी है, उसमें दो लोग नहीं बैठ सकते। यहाँ तुमने चालीस बैठा रखे तो क्या होगा? वो प्रेम गली नहीं है, वो आसक्त गली है। एक प्रकार से अगर मैं स्वच्छंद रूप से कह दूं, आज का मानव प्रेम भूल चुका है कि कर, कहते किसको हैं। नारद भक्ति सूत्र में जी नारद जी कहते हैं प्रेम क्या है? बोले तत् सुखे सुखित्वम, जिसमें मेरा प्रेमी सुखी उसमें मैं सुखी। लेकिन आजकल उल्टा हो गया, मैं जिसमें खुश हूं उसमें तुम खुश रहो। मुझे अगर अभी कहाँ तक बताऊं मैं आपको कि एक मेरे परिचित परिवार के युवा मेरे मित्र हैं, अब नाम तो नहीं लूंगा, तो बहुत दिन से उनके लिए लड़की दे, देखी ढूंढी जा रही थी, नहीं मिली। तब जाकर के एक जगह उनका अभ्यास हो गया पक्का। तो मैंने इसी सहज भाव से पूछा, मैंने कि और सब ठीक, मंगल, तुम्हारा ब्याह पक्का हो गया? बोले हाँ महाराज जी बढ़िया, अब अब ठीक है। उसके किसी मित्र ने बताया, बोले महाराज जी क्यों पक्का हुआ पता है? बोले क्यों? बोले इसको भी खाना पीना पसंद है, उसको भी खाना पीना पसंद है, दोनों रात में एक संग पीते हैं, इसलिए दोनों के वाइफ्स मैच हो गए, अब दोनों ब्याह कर रहे हैं।
हम्म।
बोले वैसे वो घोर मंगली है, उसका अब मिल नहीं रहा है, लेकिन इस चीज से उसको लगाव हो गया, कम से कम पैक तो मेरे बनाएगी रात को।
<laughs>
तो क्या हो गया है आज के युवाओं को? मेरे हिसाब से आप इसको प्रेम तो बिल्कुल मत कहिए, प्रेम की अवहेलना होती है, प्रेम का एक प्रकार से आप अपमान कर रहे हो, प्रेम नहीं है।
तो कहीं ना कहीं हम लोग प्रेम होता क्या है ये समझना ही भूल गए हैं।
भूल ही गए हैं। और प्रेम होता क्या है? आइए वृंदावन, सुनिए भागवत की कथा। श्री किशोरी जी का अवतरण ही इसलिए हुआ ताकि व्यक्ति को बताया जा सके प्रेम किसे कहते हैं। भगवान श्री कृष्ण जब मथुरा चले गए ना, तो उद्धव जी गोपियों को समझाने के लिए गए वृंदावन। जाके बोले वो परमात्मा है, वो ईश्वर हैं, वो जगत नियंता जगदाधार हैं, वो आपके गली मोहल्ले के बालक नहीं है। ठीक है उन्होंने यहाँ लीला की, आप लोगों को प्रेम हो गया, पर अब आप उनको भूल जाओ, वो परमात्मा है, वो केवल समाज के नहीं, वो तीनों लोकों के हैं, सप्त द्वीप, सप्त लोक, चौदह भुवन, सब उन्हीं का ही है। वो किसी एक गोपी के या किसी के नहीं हो सकते। तो हमारी ब्रज की गोपियां क्या कहती हैं? बोले उद्धव मन ना रहे दस बीस, हमारे पास दस बीस मन नहीं है कि एक में कृष्ण बैठा लिए, एक में कोई और बैठा लिया, एक में कोई और। एक हतों सो गयो श्याम संग, एक ही मन था, वो भी कृष्ण लेके चले गए। अब कहाँ जाएं हम? अब तुम्हारे लिए वो परमात्मा होंगे, तुम्हारे लिए कुछ भी, हमारा तो उनसे प्रेम है। और उद्धव ये तुम आके हमको समझा रहे हो ना, मथुरा कोई दूर नहीं है वृंदावन से, छह किलोमीटर है बस। हम दिन में दस बार जाके मिल के आ सकती हैं, लेकिन हमारा प्रेम ये नहीं सिखाता कि हम जाके उनको असहज करें। हाँ हम उनकी हैं, अब चाहे वो कहीं रहें, हमको इसी में संतोष है कि हम उनके हैं। ये है प्रेम। उद्धव जी महाराज कह के गए थे भगवान से शाम को आ जाऊंगा लौट के, छह महीना बाद लौट के गए। भगवान बोले क्यों रे उद्धव, तू तो कह रहा था शाम को आ जाऊंगा। उद्धव ने चरण पकड़ के कहा महाराज आप भगवान हो, जगत नियंता हो, वैकुंठनाथ हो, लेकिन मेरी प्रार्थना स्वीकार करो, आप सब छोड़ो वृंदावन में ही रहो, ऐसा प्रेम आपको कोई नहीं कर सकता। हमारे वृंदावन तो प्रेम का राजधानी है। तो भैया आजकल के युवाओं से मेरी प्रार्थना यही है, आप जिसको प्रेम या प्यार का शब्द कह रहे हो वो आसक्ति है। क्या बोलते हैं इंग्लिश में? अट्रैक्शन।
इन्फैचुएशन।
हाँ, जो भी बोल लो, बहुत सारे नाम हैं।
<chuckles>
उसको प्रेम या प्यार मत कहिए। और ये अब नहीं, कुछ वर्ष बाद जब थोड़े वृद्ध हो जाओगे ना तो रुलाएगा बहुत कि मैंने ऐसा क्यों किया, क्योंकि हृदय नष्ट हो चुका है। अरे भाई जगह इतनी थी, वहां पे चालीस घुस जाएंगे तो वो तो अस्त व्यस्त हो गई ना, खत्म। हृदय तो हम लोगों का नष्ट ही हो चुका है। इतने सारे लोगों के साथ में हम लोग व्यवहार कर देते हैं, हृदय कहाँ बचता है फिर। इसलिए भैया मेरी प्रार्थना है कि ऐसा ना करें, ये उचित नहीं है, ये बिल्कुल अनुचित है, ऐसा नहीं होना चाहिए।